नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल career pariwar में। मैं मुकेश कुमार आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो आपका विशेष रूप से सातवें चरण शिक्षक बहाली से संबंधित है और बहुत जल्द आपका सातवें चरण शिक्षक बहाली आपका शुरुआत होने जा रहा है। और देखिए, ये लेटर से आपको पता चलता है कि बहुत जगहों से, है ना, हर एक ज़िला से अब धीरे धीरे करके रिक्ति मांगा जा रहा है कि आपके पास, क्योंकि छठा चरण आपका लगभग वन टू एट क्लियर हो गया है, चौदह पंद्रह सोलह को विशेष चक्र था वो भी आपका समाप्त हो गया है। और उसके बाद आपको रिक्ति मांगा जा रहा है कि जल्द से जल्द सभी जिलों से रिक्ति आ जाए, उसके बाद फिर जोड़ करके, है ना, आपको बहाली की प्रक्रिया शुरुआत किया जाएगा। तो इस लेटर को देखते हैं और आगे फिर बात करते हैं कि सातवें चरण की बहाली आपकी कब तक आने वाली है, किस प्रकार से बहाली होगी। ये सब मैंने लाइव में आया था, वहाँ भी आपको बता चुके हैं और आज फिर आपको बताने वाले हैं। लेटर में क्या कुछ कहा गया है कि सेवा में सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी मधुबनी, सभी प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी मधुबनी, सभी कार्यपालक पदाधिकारी सह सदस्य सचिव प्रखंड नियोजन इकाई मधुबनी। विषय है आपका कि वैसे प्रखंड एवं पंचायत जहां एक बार भी काउंसलिंग नहीं हुआ है, वहां के कोटिवार रिक्ति की गणना एवं इकतीस बारह दो हज़ार आठ के बाद सेवानिवृत्त हुए शिक्षकों की रिक्ति की गणना कर प्रतिवेदन उपलब्ध कराने के संबंध में। यानी कि वैसे प्रखंड एवं पंचायत जहां एक भी अभी तक काउंसलिंग नहीं हो पाया, आपको पता है कि तीन तीन चक्र चला आपका काउंसलिंग का और एक विशेष चक्र भी चला है, ठीक है, जहां जहां नहीं हुआ था। लेकिन अभी भी कुछ कुछ ऐसे नियोजन इकाई हैं जहां किसी कारणवश नहीं हो पाया है, वहां से ये रिक्ति मांगने की बात किया गया है। कहा जा रहा है कि महाशय उपयुक्त विषयक संबंध में आज दिनांक सोलह तीन दो हज़ार बाईस के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के द्वारा दिए गए निर्देश के आलोक में वैसे प्रखंड एवं पंचायत जहां प्रथम चक्र से लेकर विशेष चरणों के नियोजन की प्रक्रिया में एक बार भी काउंसलिंग नहीं हुआ है, वहां के नियोजन इकाईवार एवं कोटिवार रिक्ति की गणना इकतीस बारह दो हज़ार आठ के बाद सेवानिवृत्त हुए शिक्षकों की रिक्ति की गणना कर प्रतिवेदन अधोहस्ताक्षरी कार्यालय को एक पक्ष के अंदर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। यानी कि इकतीस बारह दो हज़ार अठारह के बाद जितने भी शिक्षक सेवानिवृत्त हुए हैं, रिटायर हुए हैं, उनको जोड़ करके मतलब कि रिक्ति बताने की बात यहाँ पर कही गई है। कहा जा रहा है कि अंकनीय है कि उक्त रिक्ति के आधार पर ही सप्तम चरण के शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया प्रारंभ की जानी है। देखिए यहाँ पर आपको लास्ट में जो दिया गया है कि ये सभी जोड़ करके ही सातवां चरण की जो बहाली होगी उसमें आपको किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक ही इससे सूचना मिल रहा है कि आपकी जो सातवें चरण की जो बहाली है ये तो एक लेटर है और भी सभी जगह से धीरे धीरे करके लेटर जा रहा है हर एक ज़िला में, ठीक है। तो ये मधुबनी का था, भोजपुर का था और भी बहुत जगह का लेटर आपको मिल जाएगा देखने को। और यहाँ से हर एक ज़िला से आपको रिक्ति मांगा जा रहा है और बहुत जल्द हमें लगता है कि अप्रैल लास्ट तक, ठीक है, गुप्त सूत्रों से भी पता चलता है कि अप्रैल लास्ट तक आपका बहाली की शुरुआत हो सकती है सातवें चरण की, ठीक है। अप्रैल लास्ट तक आपका नोटिफिकेशन आ सकता है, ठीक है, अप्रैल लास्ट तक आपका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। तो बहुत अगर अप्रैल लास्ट तक भी आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है, है ना। अप्रैल लास्ट तक आ जाता है तो लगभग एक महीना फॉर्म भरने का आपको दिया जाएगा, है ना। मई तक आपका फॉर्म भरा जाएगा, उसके बाद आपकी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, यानी कि 2022 में आपकी बहाली हो जाएगी, है ना। एक दो महीना टाइम लगेगा, ठीक है, क्योंकि इस बार जो बहाली होने वाली है ऑनलाइन होगा, तो ऑनलाइन में थोड़ा सा समय भी कम लगेगा, है ना, लोगों को ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, ठीक है। एक ही फॉर्म भरना है, उसी में आपको सारा चीज़ देना पड़ेगा। अब किस प्रकार से रहता है वो आने के बाद ही पता चलेगा, ठीक है। तो ये था आपका सातवां चरण शिक्षक बहाली से संबंधित और बहुत जल्द आपकी बहाली आने वाली है ऐसा लग रहा है। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग बने रहिए चैनल पर। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर, कर लीजिएगा ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। धन्यवाद दोस्तों, good bye and take care.